टी एंड कॉफी कंटेंस निकोटीन आर्द हराम और हलाल देखे कुछ लोगों का मानना है कि चूटे कॉफी और चाय में निकोटीन मौझूद होता है इसलिए इसे पीना हराम है तो देखे शायद आपको यह जानकर हैरानी होगी कि कुछ सबजिया ऐसी हैं जिने हम बहुत शौक से खाते हैं और इन में भी निकोटीन मौझूद होता है मसलन कॉलिफलावर, पोटैटोस, टोमैटोस, ब्रेंजल इन सब में निकोटीन मौझूद होता है तो क्या हमें इन सभी सबजियों को भी खाना बन कर देना चाहिए अब सवाल उठता है कि निकोटीन तो टोबैकों में मौझूद होता है और टोबैकों तो सिगरेट में इस्तिमाल किया जाता है जो के हराम है इसमें तो कोई शक नहीं अनडावटेडली एनिफिंग डाट इस हामफुल इस हराम और फिर वही निकोटीन सबजियों में और बरिंजल पोटेटोस टोमेटोस वगएरा में भी मौझूद होता है तो वह हलाल कैसे हो गई तो देखिए यहां टोबैकों में मौझूद निकोटीन और सबजियों और चाए कॉफी में मौझूद निकोटीन का अमाउंट देखा जाएगा कि इन में निकोटीन का तनासुद क्या होता है जिससे हमें पता चल जाएगा कि किस चीज का इस्तिमाल हराम है और किस चीज का हलाल ठीक है तो देखिए एक सिग्रेट में 10 मिलिग्राम निकोटीन मौझूद होता है और हमारी रेगिलर चाय में 285 धाएखा यानी .000285 मिलिग्राम जो के बिलकुल negligible amount यानि ना होने के बराबर बिलकुल मामुली सा nicotine मौजूद होता है tea content nicotine but in very less quantity जो के बिलकुल भी हराम नहीं है इसी तरह टोमाटो, पोटाटो, बरिंजल और कॉली फ्लावर में भी जो nicotine मौजूद होता है वो बहुत गयर मामुली तादाद में मौजूद होता है जो के हराम नहीं है और नहीं harmful है इसलिए इसे बिलकुल इस्तिमाल किया जा सकता है तेकि जितनी तादाद में nicotine, चाई और कॉफी और सबजीयों में मौजूद होता है वो बहुत ही कम आमाउंट में होता है बनिजबत सिगरेट के सिगरेट में निकोटीन इतनी ज़्यादात में मौझूद होता है कि जिसकी वज़े से लोगों को उसकी तलब लग जाती है यानि वो उसके एडिक्ट हो जाते हैं जो के हेल्थ के लिए बहुत हामफुल है पर चाय और कौफी और सबजियों में इतनी ज़्यादात में निकोटीन मौझूद नहीं होता कि हमें उसकी तलब लग जाए बिल्कुल चाय और कौफी हलाल है आप पी सकते हैं कौफी और कौफी और कौफी और कौफी और कौज इन टॉक्सिकेशन वरना लोग अकसर कन्फियूज हो जाते हैं कि शायद कौफी और चाय पीना हराम है क्योंकि इन दोनों में निकोटीन मौझूद होता है तो देखे बोथ टी और कौफी है एव एवरी निकलेजिबल लेवल आफ निकोटीन बिल्कुल आप कौफी और टी पी सकते हैं बट बहुत जादा भी चाय और कौफी का इस्तेमाल ना किया जाए इससे कोई बहुत जादा फायदे भी नहीं है यह पीना हराम नहीं है इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप सुबा दोपह शाम बस यही पीते रहें इससे बहतर है कि आप दूद और फूट जुसका इस्तेमाल करें रहा कौफी के हलाल होने का मसला तो देखे यह एडेक्टिव नहीं है यह बिल्कुल जाएज है इस परफेक्ली हलाल